पंजाब कॉंग्रिस के खीचतान में नया मोड आ गया है। कॉंग्रिस आलकमान ने 40 विधाकों की पंजाब कॉंग्रिस विधायकदल की बैठक बुलाने की मांग को सुईकार कर लिया है। पंजाब कॉंग्रिस के अध्यक्ष नवजोत सिंग सिद्धू ने ट्वीट कर बताया कि पंजाब कॉंग्रिस विधायक दल की बैठक आज शाम पांच बजे होगी बैठक में दो परवेशक अजय माकन और हरीश राय चौधरी भी मौजूद रहेंगे इस बैठक को लेकर चर्चाओं का बाजार गर्म है और कैप्टन अमरिंदर सिंग को लेकर भी चर्चाएं और तेज हो गई है सियासी गल्यारों में इसको लेकर कयास बाजी लगाई जा रही है कि कैप्टन अमरिंदर सिंग की कुरसी कायम रहेगी या कॉंग्रिस का नया मुख्य मंतरी बनाया जाएगा उदर पंजाब कॉंग्रिस के महासेचिव परगट सिंग ने कहा है कि पार्टी में कोई अंदरूनी मसले है और पार्टी के कुछ मुद्धों पर चर्चकली विधायक दल की बैठक बुलाई गई है वहीं आपको बता दे कि पंजाब कॉंग्रिस के अद्रक्ष नवजोद सिंग सिद्धू ने ट्वीट करिया जानकारी दी है कि अखिल भारत्य कॉंग्रिस कमेटी के नरदेश पर आज शाम पाज बजे कॉंग्रिस के विधायक दल की चंदिगड में बैठक होगी नवजोद सिंग सिद्धू ने इस संबंद में पंजाब कॉंग्रिस के प्रभारी हरीश रावत के ट्वीट को भी रीट्वीट किया है हरीश रावत ने अपने ट्वीट में कहा कि अखिल भारते कॉंग्रिस कमीटी को पंजाब में काफी संक्यमिर विधायको का पत्र मिला इसमें कॉंग्रिस विधायक दल की तुरंट बैठक बुलाने का अनरोत किया गया था इसके बाद कॉंग्रिस विधायक दल की 18 सितंबर यानि आज शाम 5 बजे बैठक होगी मुख्यमंतर कैप्टन अमरंदर सिंग के खिलाफ 40 विधायक की ओड से पार्टी अद्धक सुना गांधी को लिखे पत्र के बाद कॉंग्रिस की विधायक दल की मीटिंग शनिवार को शाम 5 बजे बुलाने के बारे में ट्वीट हरीश रावत ने देर रात करीब पौने 12 बजे किया सोनिय कांधी से मुलाकात के बाद रावत ने देर रात ये जानकारे दी और पारिटी के वरिष्ट नेता अजैमाकन और हरीश शौधरी परवेशक के रूप में इस बैठक में मौजूद भी रहेंगे जो की चंदीगड में होनी है ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रही है पंजाबकेसरी.com के साथ